नमस्त रोस्तो इंडियन गर्ण चैनल पे आपका फेसे स्वागत है आज हम कोलकाता में बेस्ट SK भुंजा एंसंस के बंदूग घर में आया है और एक नया स्टपनोस 0.32 रिवॉल्वर के रिव्यू करने वाले हैं यह है अमर हाइटेक एंजिनेरिंग प्राइवेट लिमिट इडिट कंपणी का नया रिवॉल्वर और यह जो रिवॉल्वर है इसका डिजाइन स्मिथन वैसन रिवॉल्वर के उपर पेस्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं इसका कपासिटी है 6 मतलब यह चे कार्टिजज़ ऑफ 0.32 स्मिथन वैसन अगर आप इसको सामने के तरफ पुष करेंगे इस तरह कि क्लिक सा आवाज आएगा अब अगर मैं हमर पूल करूंगा तो हैमर भी पूल नहीं होगा और ट्रिगर भी पूल नहीं होगा तो ऐसे काम करते हैं यह साइड ओपनिंग रिवॉल्वर है इसका मतलब है अगर आप सिरिंडर रिलीस लैच को इस तरह फॉरवर्ड पुष करेंगे सामने के तरफ और फिर आपका पाया हाथ से पुष आउट करेंगे सिरिंडर बहार अगरता है यह देखिए यहां पे मैंने पुष किया और फिर हाथ से बहार निका रहा है और ऐसा दिखता है रिवॉल्वर एक और अच्छा चीज है इस रिवॉल्वर में बहुत ही हल्का डबल आक्शन ट्रिगर पुले यह देखिए तो यहां पे जो बन येंच का बन आप किया तो यहां पे जो बेरेंख यह दो इंच का बैरल है क्योंकि यहる क्यूब्स रिवॉल्वर भड़ यहां पे अ एक फिकशर प्रण yapt यह और यहां पे गुरूफ बहार भी दिया गया है और यहां पे साइज नीप करके चला सकते और काफी प्रॉमिसिंग रखता है यह जो रिवॉल्वर है डेफिनिट्ली इंड ओडिनस फैक्ट्री के रिवॉल्वर को अच्छी तरह टक कर देगा और जो लोग बहुत दिनों से एक स्विच्टिन वर्सिंट की तरह डिजाइन के रिवॉल्वर चाते है अफोर्डबल प् क्लिक कीजिए ने वीडियो इसके बारे में नोटिफिकेशन पाने के लिए यह जो एच्टी का पॉइंट सीटु डिवॉल्वर है इस तरह के एक हार्ट फाइबर पॉलिमर बॉक्स में आता है यहां पर देख सेते कंपनी का पूरा नाम अमर हाई-टेक एंजिनिरिंग इं मैं आपको यहां पर अन्बॉक्सिंग करके दिखाता हूँ जो एक प्रांसिंग होर्स का वहां पर लोगो है मैं आपको दिखाता हूँ तो बॉक्स खुलते इस तरह यहां पर दो लेंगे यसे दो लेंगे तो आपको इस तरह यहां पर मिलेगा तो यहां पर बहुत यहां पर दिया गया है, जो जयातर कमपनी नहीं देते, यहां पर उनका बलिस्टिक मेजरिंग रिपोर्ट दिया गया है, तो इसका यह मतलब है कि यह जो रिवॉल्वर है, इससे अठरा गोली फायर किया गया है, सक्सेस्फुली, और वहां पर क्रोनोमीटर पर कितना यहां वेलॉसिटी पे यहां पर बुलिट्स को फायर किया गया है, वहां पर यह लिखा गया है, जो अपर बलिस्टिक रिपोर्ट मिल जाएगा, उसके बाद आपको यहां पर एक थर्ड फॉर्म मिलेगा, जो बेसिकर एक कस्टमर फीडबैक फॉर्म है, यह काफी अच्छा लेना है, तो आप यह फिल आउट करके कंपनी को भेज सकते है, तो यह अच्छा चीज है कि वो लोग कस्टमर फीडबैक लेने के कोशिश कर रहे है, और उनके फुचर मोडल्स को और भी इंप्रूव करने के कोशिश कर रहे है, तो बहुत यह अच्छा होगा, अच्छा, मुझे यह एक्स्ट्रा ग्रिप्स ज्यादा अच्छे लगते है, यहाँ पे फिंगर ग्रूव दिएगे हैं, और जो लुक्स ज्यादा अच्छे दिखते हैं, परसिंदी मेरे अपिनियन में, दोनों ग्रिप्स में ही, यहाँ पे आपको अमार हाइट टेक का लोगो दिखा यहाँ पे आपको नजर आएगा कि यह जो रिवॉल्वर है, काफी कॉम्पैक्ट है, और इसका जो डिजाइन है, आपको देख के पहला चीज जो लगेगा, स्मितन वैसन के कुछ विंटेज रिवॉल्वर का डिजाइन की ऊपर यह बेस्ट है, यहाँ पे आप देख सकते ह जो रिवॉल्वर है, काफी लाइट बेट है, डेफिनिटली मैं आपको बता सकता हूँ, यहाँ पे मेरा मीडियम साइज हैंज है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत ही सुन्दर तरह मेरा यहाँ पे फिंगर्स रैपराउंड होते हैं, और परफेक्ट फिट हैं मेरा ह इसे सिलिंडर बाहर आ जाता है, आप देख सकते हैं, बहुत ही अची तरह बनाया गया है, इस रिवॉल्वर को, कंस्ट्रक्शन फिटन फिनिश काफी अच्छा है, यहाँ पे आपको छे 0.32 स्मितल में से लॉंग कार्ट्रिजज का डालने का जगा दिया गया है, यहाँ पे मैं आपको इजेक्शन रोड को दिखाता हूँ, इजेक्शन रोड ऐसे काम करता है, स्पेंट शेल केसिंग को काफी आसानी से एजेक्ट हो जाता है, मैंने जो शूटिंग वीडियो डा करना गया है, फिर यहाँ पे मैं चेकरिंग दिया गया है, हैमर की ऊपर, मैंनुल सिप्टी को डिसेंगेज करने के लिए आपको थाम के साथ इसको पीछे पूल बैक करना पड़ेगा इस तरह, यह देखिए, पता ने आपको सुना ही दिया की नहीं, मैं फिर से एक बार करत पूल करेंगे तो ट्रिगर चल जाता है, यहाँ पे मैं ड्राइफायर नहीं करना चाता हूँ, तो इसलिए मैं हैमर की ऊपर थम रखके ट्रिगर को पूल कर रहा हूँ, धीरे से छोडने के लिए, पर आपको मैं बता सकतो, जो ट्रिगर ब्रेक है, बहुत ही क्रिस्प है, और बहुत ही cleanly यहाँ पे गिरता है हैमर, तो यहाँ पे फिर से जिसे मैंने कहा, forward push, manual safety on, click हुआ, lock हो गया, एक बहुत ही अच्छा फीचर है, क्योंकि अभी भी इंडिया में firearms handling, gun discipline उतना अच्छा नहीं है, तो manual safety रहना मुझे लगता है personally, बहुत ही ज़रूर है, सब तर ग्रूव को line up करना पड़ेगा, आपका front side के साथ, जो वहाँ पे सामने की तरफ है, और वो है, आपका front side, और ऐसे अगर आप line up करेंगे, तो आपका side picture आता है, यहाँ पे देख सकते हैं, ग्रूव continuous है, यहाँ से यहाँ, और फिर यहाँ पे, जो front side है, आप देख सकते हैं इसके ऊपर एक ramp भी किया गिया है, ग्रूव भी किया गिया है, बेसिकली यह किया जाता है, काफी ताइम्स तो प्रिवेंट रिफ्लेक्शन और ग्लेर अप देख से, अगर यहाँ पे देख सकते हैं, अमर हई-टेक, फिर नाइट्रो प्रूफ तेस्टर लिखा गिया है, फिर यहाँ पे अमार हाई टेक एंजिनियरिंग इंडस्ट्री इस प्राइब लिमिटेड लिखा गया है और फिर यहाँ पे जो कैलिबर में यह रिवल्वर चेंबर है, 0.32 स्मितन वेसं लॉंग, इसका बैरल लेंथ है दो इंच और इसका कारण यही है क्योंकि सिंस यह एक स जला सकते है विद प्रैक्टिस और मुझे परस लगता है 15 मीटर तक इस मोर देन इनफ एक तरह को फूद की तरह कर रहा हूं यहाँ पर तो यहाँ पर देख सकते है ऐसे दिखता है रिवल्वर का सामने वाले हिस्सा में फ्लैश ओन करके भी बैरल का इंसाइड भी हाँ यहाँ पर मैंने फ्लैश ओन किया है और यहाँ पर आप ग्रूवस भी देख सकते हैं क्लिरली यहाँ पर आपको नजर आएगा रिवल्वर का बैरल के अंदर के ग्रूवस यहाँ पर मैं आप लोग एक बार दिखा भी देता हूं कैसा दिखता है 0.32 Smith & Wesson Long का जो कार् पिस्टल में यूज होता है वो एक चीज नहीं है अलग चीज है यहाँ पर यह 0.32 Smith & Wesson Long का कार्टिज इस डिवल्वर में यूज होते है और ऐसे दिखते है यहाँ पर मैं आपको फोकस करके दिखाता हूं तो ऐसे दिखता है एक 0.32 Smith & Wesson Long कार्टिज यहाँ पर हम नीच साल पहले तो ऐसे दिखता है और यहाँ पर जो क्या बोलता है बॉक्स के अंदर आपको 20 ऐसे कार्टिज देखनों को मिलेंगे मैं आशा करते हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा अगर लगा तो प्लीज लाइक और शेर कीजेगा और हमारे यूट्यूब चैनल पर ज जै हिंद जै भारत